तो बच्चों कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग स्टडी करने वाले हैं इंग्लिश का लेसन जिसका नाम क्या है बच्चों? A book review George secret key to the universe. ठीक है, तो ये आपके लेसन का नाम है। अभी इसका मतलब क्या है वो मैं आपको थोड़ा सा समझाना चाहूँगी। तो देखो बच्चों, यहाँ पे बुक यानी क्या होता है आप जानते ही हो, पुस्तक होता है। रिव्यू यानी क्या होता है? समीक्षा, समीक्षा करना। आपने सुना होगा समीक्षा बोलते हैं ना, समीक्षा करना। तो अ book review मतलब क्या हो गया? पुस्तक समीक्षा। ठीक है, और George secret key to the universe, तो यूनिवर्स यानी क्या होता है बच्चों? ब्रह्मांड होता है। ब्रह्मांड यानी आपको पता है यूनिवर्स है ना, यूनिवर्स यानी पूरा ब्रह्मांड। ठीक है, और सीक्रेट मतलब क्या होता है? रहस्य। तो इस पूरे का मतलब क्या होगा? जॉर्ज एक लड़के का नाम रहता है। ठीक है, तो ब्रह्मांड के जो गूढ़ रहस्य हैं, जो भी छिपे हुए रहस्य हैं, उनको खोजने वाली जॉर्ज की चाबी। तो ये हुआ इसका मतलब, क्योंकि की यानी क्या होता है? चाबी होती है। ठीक है, तो चलिए अभी बिना कुछ देरी के हम इस लेसन को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बहुत ही अच्छा लेसन है, आप लोग बस ध्यान से देखते जाइएगा और साथ साथ में पेंसिल लेकर के बैठो। कुछ भी हार्ड वर्ड आया ना उसका मीनिंग आपको बताऊंगी तो आपको लिखना पड़ेगा उधर बाजू में। ठीक है, तो चलिए देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि George dad is an ardent environmentalist. अभी इसका मतलब क्या हुआ, एक एक लाइन का मतलब आपको समझाते जाऊंगी एकदम सिंपल से लैंग्वेज में, सादे से सिंपल से लैंग्वेज में सबको समझ आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखो आर्डेंट, आर्डेंट यानी क्या होता है ना बच्चों, देखो किसी काम के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करना, ठीक है, वर्किंग हार्ड फॉर समथिंग, यानी किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा वर्क हार्ड करना, बहुत ज़्यादा मेहनत करना, उसको हम क्या कहते हैं? आर्डेंट कहते हैं। और एनवायरमेंटलिस्ट, एनवायरमेंटलिस्ट का मतलब क्या होता है ना, एनवायर-, एनवायरमेंटलिस्ट यानी क्या, देखो यहाँ पे इसका मतलब दिया है, मैं आपको इसकी मदद से समझाने का प्रयास करती हूँ जिससे आपको अच्छे से समझ आएगा। देखो यहाँ पे दिया ना एनवायरमेंटलिस्ट, इसका मतलब क्या, a person who feels strongly that our environment must be protected, protected, यानी कि वो पर्सन जो क्या सोचते हैं, जो एकदम मतलब सोचते हैं कि जो हमारा एनवायरनमेंट है, जो हमारा, अ, आसपास है, वो क्या रहना चाहिए, अच्छा रहना चाहिए, मतलब हमें शुद्ध ताज़ी हवा मिलनी चाहिए, हमारा जो एनवायरनमेंट है वो प्रदूषित नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, एनवायरमेंटलिस्ट, यानी कि जो अपने, अ, वातावरण की रक्षा करना, मतलब उसने मन में ठान लिया है कि हमें क्या करना है, एनवायरनमेंट की रक्षा करनी ही है, हमें इसको प्रदूषित नहीं करना है, उसको हमने क्या बोल दिया, एनवायरमेंटलिस्ट। ठीक है ना, बात समझ में आ रही है आपको? चलिए, तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि क्या दिया गया था, George dad is an ardent environmentalist, यानी कि जो जॉर्ज के पिताजी थे वो क्या थे, एक पर्यावरणवादी हम बोल सकते हैं। एनवायरमेंटल एनवायरमेंटलिस्ट का मतलब क्या? पर्यावरणवादी, जो अपने पर्यावरण पर्यावरण की रक्षा करना आ, मतलब पर्यावरण की रक्षा करना चाहता हो, ठीक है। तो जॉर्ज के पिताजी कौन थे? एक एनवायरमेंटलिस्ट थे और आर्डेंट, वैसे वैसे नहीं, आर्डेंट, आर्डेंट यानी क्या, जो एनवायरमेंट की रक्षा के लिए मतलब एकदम से कटिबद्ध थे, उनको करना तो करना ही है, ठीक है। तो ये जॉर्ज के पिताजी ऐसे थे। फिर आगे देखिएगा, in fact both his parents are convinced that modern inventions of science and technology have caused a lot of damage on the earth. देखो बच्चों अभी आगे क्या बोला जा रहा है, इनफैक्ट, इनफैक्ट यानी क्या, अगर सच कहें तो वो जो दोनों थे ना, जैसे कि जॉर्ज के पिताजी और माताजी, पेरेंट्स यानी क्या, उन, वो जॉर्ज के पिताजी भी और माताजी भी, ठीक है, मतलब मम्मी पापा दोनों। तो both his parents are convinced that modern inventions of science and technology have caused a lot of damage on the earth. मतलब वो क्या मानते थे, वो जो जॉर्ज के माताजी और पिताजी थे वो मानते थे कि अभी ये जो मॉडर्न इन्वेंशंस हुए हैं, मतलब इतने सारे जो टेक्नोलॉजी आई है, इसकी वजह से हमारे जो पर्यावरण है, ठीक है, ये जो साइंस टेक्नोलॉजी इतना सारा यहाँ पे इन्वेंट हो चुका है, इसकी वजह से जो हमारा अर्थ है, जो हमारा पर्यावरण है, इसको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, या फिर इन्होंने हमारे पर्यावरण को बहुत नुकसान पहुंचाया है, ठीक है। तो ऐसा ये लोग सोचते थे। कौन सोचते थे? तो जॉर्ज के माता और पिता। इनको क्या लगता था कि ये जो इतनी सारी टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, नए नए इन्वेंशंस किए जा रहे हैं, इसी की वजह से हमारा जो अर्थ है वो प्रदूषित होते जा रहा है, उसको नुकसान पहुँचते जा रहा है, ठीक है। इतना मतलब समझ में आया। फिर आगे चलते हैं, they are committed to the cause of saving the planet. मतलब वो क्या करना चाहते थे, वो हमारे, हमारा जो प्लानट है यानी कि जो हमारा अर्थ है उसको वो बचाना चाहते थे, ठीक है। वो उसको बचाने के लिए प्रतिबद्ध थे, मतलब वो हर एक प्रयास करना चाहते थे जिससे हमारा जो अर्थ है वो बच सके, ठीक है। दे यूज अ बाईसाइकिल. देखो अभी ये लोग क्या क्या करते हैं अर्थ को बचाने के लिए, ध्यान से, ध्यान से सुनिएगा। They use a bicycle instead of a car. वो ना कार की, देखो वो चाहते तो कार का भी यूज कर सकते थे, लेकिन आपको पता है कार कब चलेगी, जब उसके अंदर तेल डाला जाएगा तब, है ना, पेट्रोल डीजल वगैरह डालोगे तब जाके वो कार चलेगी। तो ये सब आया कहाँ से, धरती में से आया। और दूसरी बात, जब वो चलेगी तो कितना धुआँ छोड़ेगी, है ना, तो कितना हमारा वातावरण प्रदूषित होगा। इसकी वजह से ये लोग कार की जगह क्या यूज़ करते थे, बाईसाइकिल, साइकिल का यूज़ किया करते थे, है ना। आप लोग को भी आती होगी साइकिल चलाने, तो आप लोग भी साइकिल का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ किया कीजिए, ठीक है। फिर there is a ban on TV and computers in their house. और जॉर्ज के घर पे जो टीवी और कंप्यूटर्स थे ना, वो तो बैन थे। बैन मतलब क्या, कोई नहीं चला सकता, टीवी भी नहीं, कंप्यूटर भी नहीं, ठीक है।
और फिर they they don't buy things like bread and biscuits, they eat only vegetarian and home cook food. यानी कि वो जो उसके माता पिता थे वो ना बाहर से, जैसे कि अभी हम लोग क्या करते हैं, ब्रेड एंड बिस्किट्स बाहर का ला करके खाते हैं, लेकिन उसके माता पिता ये भी नहीं खाते थे ब्रेड एंड बिस्किट्स, तो उसके घर पे आते ही नहीं थे। वो क्या खाते थे, घर पे बना हुआ जो वेजिटेरियन शुद्ध शाकाहारी भोजन करते थे। कैसा भोजन करते थे बच्चों? शुद्ध शाकाहारी, जो घर पे बनाया गया हो वो भोजन किया करते थे, ठीक है। और ये एक अच्छी बात भी है, हमें क्या, हमें कैसा होना चाहिए, शुद्ध शाकाहारी होना चाहिए, है ना, जो हमारे लिए बनी है हमें वही चीज़ें खानी चाहिए, ठीक है। तो वही ये लोग क्या करते थे, they even use candles to light the house to avoid using electricity. और देखो बच्चों ये लोग क्या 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 करते थे, देखो यहाँ पे क्या लिखा है, they even use candles to light the house to avoid using electricity. यानी वो लोग ना अपने घर में उजाला करने के लिए क्या जलाया करते थे, वो इलेक्ट्रिक का यूज़ नहीं करते थे, बल्ब वगैरह नहीं जलाते थे, बल्कि कैंडल्स जलाया करते थे, ठीक है, ताकि उनको वो जो ये इलेक्ट्रिसिटी है उसका यूज़ ना हो। फिर poor George has to suffer a lot of jeering and ridicule from his friends because of all this. देखो बच्चों यहाँ पे एक वर्ड आया है जीरिंग, जीरिंग, और यहाँ पर रिडिक्यूल। अभी इसका मतलब क्या होता है, जीरिंग यानी क्या होता है, मजाक उड़ाना, ठीक है, मजाक उड़ाना, और रिडिक्यूल यानी क्या होता है, वही मजाक, उपहास, ठीक है। तो इसकी वजह से जो जॉर्ज के दूसरे फ्रेंड्स थे वो उसका मजाक उड़ाया करते थे, है ना, क्योंकि देखो मॉडर्न युग में, मॉडर्न मतलब मॉडर्न टाइम है, और इस टाइम पे जब सब कुछ फैसिलिटीज़ आपके पास अवेलेबल है, फिर भी आप क्या करते हो, लाइट नहीं ऑन करते हो, आप कैंडल जलाते हो, आपके कंप्यूटर और टीवी बंद रखे हैं, आप बिस्किट्स वगैरह नहीं खाते, तो इसकी वजह से जो दूसरे फ्रेंड्स थे जॉर्ज के वो उसके ऊपर हंसा करते थे, ऐसे ही उसका मजाक उड़ाया करते थे, ठीक है। इतने का मीनिंग समझ में आया ना। देखो इस पैराग्राफ में क्या दिया गया है आपको फिर से बताती हूँ, बहुत अच्छे से समझेगा। देखो जो जॉर्ज के पिताजी थे वो क्या थे, एक पर्यावरणवादी थे, ठीक है, पर्यावरणवादी मतलब एनवायरमेंटलिस्ट, ठीक है। और उसके जो माता पिता थे दोनों इस बात में विश्वास करते थे, क्या करते थे कि ये जो सारे नए नए इन्वेंशंस हुए हैं इसकी वजह से जो हमारा एनवायरनमेंट है वो ख़राब होते जा रहा है, हमारा अर्थ जो है वो अभी खतरे में है, ठीक है। तो वो अर्थ को बचाने के लिए कुछ भी करना, मतलब कुछ भी कर सकते थे, ठीक है। वो क्या करते थे, कार की जगह बाइसाइकिल का यूज़ करते थे, ब्रेड बिस्किट्स नहीं खाते थे, घर पे बना हुआ वेजिटेरियन फूड ही वो खाते थे। उसके बाद उसके बाद वो लोग क्या करते थे, लाइट का यूज़ नहीं किया करते थे, कैंडल जलाते थे, और इसकी वजह से जो जॉर्ज था उसके जो फ्रेंड थे उसका मजाक उड़ाया करते थे, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं सेकेंड पैराग्राफ। आई होप कि आपको फर्स्ट पैराग्राफ समझ आया रहेगा, समझा है ना। चलिए अभी सेकेंड पैराग्राफ, इसमें क्या दिया गया है कि actually George doesn't think that either the TV और the computer is a bad thing. He has tried to tell his parents, uh, parents that it's possible to save the earth using the computers and the internet. सुनिएगा बच्चों, अब जो, अ, जॉर्ज था एक्चुअली यानी सचमुच में अगर देखा जाए तो वो जो, अ, जॉर्ज था ना, doesn't think that either the TV और the computer is a bad thing, यानी वो ये नहीं सोचता था, वो कभी मतलब उसको लगता ही नहीं था कि टीवी और कंप्यूटर क्या है, खराब चीज़ें हैं, क्योंकि उसके मम्मी पापा तो उसको खराब समझते थे, इसीलिए तो टीवी और कंप्यूटर को बैन कर दिया था। लेकिन जॉर्ज वैसा नहीं सोचता था, उसको क्या लगता था, he has tried to tell his parents, वो उसने ट्राई किया अपने पेरेंट्स को बताने के लिए कि कंप्यूटर और इंटरनेट की मदद, मदद से क्या किया जा सकता है, हमारा जो अर्थ है उसको सेव किया जा सकता है, ठीक है, ऐसे वो बताने की उसने कोशिश की अपने माता पिता को। But no, in their house there can't be any discussion on that issue, यानी कि लेकिन नहीं, कोई इस इशू के ऊपर मतलब उसके घर में कोई डिस्कस करना ही नहीं चाहता था। वो बेचारा चाहे अपने मम्मी पापा को बताना तो बता भी नहीं सकता था, क्योंकि उस, अ, मतलब उस बारे में उसके घर पे चर्चा हो ही नहीं सकती थी। कभी-कभी कोई ऐसी बात होती है ना जिसके बारे में अगर हम लोग घर पे चर्चा करने लगे तब तो ऐसा मानो तूफान आ जाता है। तो आप ऐसा समझ लीजिए कि जॉर्ज अगर उसकी बात करे ना, ये टीवी वगैरह की क्यों नहीं यूज़ करते, क्या करते हैं, तब तो समझो तूफान ही आ गया, मतलब कोई भी उसके घर पे इस बारे में बात करना ही नहीं चाहता था। George always like to know why, but, uh, but who is to answer his question. अब जो जॉर्ज था वो जानना चाहता था कि क्यों, है ना, किसी के भी मतलब कोई भी बच्चा है तो उसके मन में सवाल तो आएगा ही ना कि सब लोग मॉडर्न तरीके से जी रहे हैं, हम क्यों ऐसे पुराने ज़माने में जी रहे हैं। उसके मन में यही सवाल आता था, अरे क्यों, but who is to answer his question, लेकिन कौन है जो उसका आंसर दे, क्योंकि उसके माता पिता तो देने से रहे, क्योंकि वो टॉपिक पे कोई बात ही नहीं करना चाहता, तो अब बेचारा क्या करे, उसके सवालों के जवाब दे तो दे कौन। देखो, his parents think that he is still too young to understand global issues, ठीक है, तो उसके माता पिता क्या सोचते थे कि ये जो जॉर्ज है ना ये अभी बहुत छोटा है, ठीक है, इसको ग्लोबल इश्यूज समझ में नहीं आएंगे, इसको कुछ नहीं समझ आएगा कि हम यहाँ पे टीवी और कंप्यूटर को बैन क्यों किए हुए हैं, हम कार की जगह बाइसाइकिल का यूज़ क्यों करते हैं, बिस्किट वगैरह क्यों खाते हैं, बिस्किट क्यों नहीं खाते हैं और घर पे बना हुआ भोजन क्यों कर रहे हैं। मतलब उनको ऐसा लगता था कि इसको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, अगर हम इसको ग्लोबल, ग्लोबल इश्यूज के बारे में बताएंगे, ठीक है, तो इसको समझ नहीं आएगा, इसीलिए उसके माता-पिता इस बारे में बात नहीं करना चाहते थे और उसके सवालों के भी जवाब वो नहीं देना चाहते थे। उनको लगता था कि जॉर्ज बहुत छोटा है, ठीक है। चलिए इतना बात आप लोग को समझ में आ गया। अभी आगे चलते हैं, देखिए अभी क्या-क्या होता है। One day however George unexpectedly acquire a new friend and next door neighbour Annie. देखो बच्चों अभी क्या होता है, एक दिन ना, अ, जो जॉर्ज था उसको अपनी एक नई फ्रेंड मिली अनएक्सपेक्टेडली, मतलब उसने कभी सोचा भी नहीं था, एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि उसको इतनी अच्छी फ्रेंड मिल जाएगी, ठीक है, जो उसके पड़ोस में ही, पड़ोस की ही थी, जिसका नाम क्या था, एनी था, ठीक है, ये जॉर्ज की फ्रेंड बन गई।
Annie's father Eric is a brilliant scientist and ever willing to answer all of George question. अब जो एनी के पिताजी थे, मतलब एनी के जो फादर थे, वो एक बहुत ही ब्रिलियंट साइंटिस्ट थे। ब्रिलियंट मतलब बहुत ही इंटेलिजेंट साइंटिस्ट थे, जिन्होंने क्या किया था, और वो और वो क्या कर सकते थे, जॉर्ज के जो भी सवाल है ना उस सवालों के जवाब वो दे सकते थे, ठीक है। फिर आगे क्या है सुनिएगा। Eric has built a super super intelligent computer Cosmos. Cosmos has incredible powers, यानी कि जो उसके पिताजी थे, मतलब एनी के जो पिताजी यानी कि एरिक, ठीक है, एरिक, उन्होंने एक सुपर सुपर इंटेलिजेंट कंप्यूटर बनाया था जिसका नाम क्या था, कॉस्मोस था। और जो कॉस्मोस था ना उसके पास इनक्रेडिबल पावर्स थी, यानी बहुत ही विलक्षण क्षमता थी उस कंप्यूटर के पास जिसका नाम क्या था, कॉस्मोस, ठीक है। It can literally open windows on the universe and take you to any planet, star, comet and even to a black hole, and and of course Cosmos can, uh, can also bring you back from there. देखो बच्चों यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, वो जो कॉस्मोस था ना वो सच्ची में, लिटरली यानी क्या होता है, सच्ची में वो ना मतलब उसमें एक ऐसा विंडो खोलता खुलता था जिसमें आप क्या कर सकते हो, वो आपको यूनिवर्स में जितने भी ये सभी प्लैनेट्स, स्टार, कॉमेट वगैरह है वहाँ पे वो आपको लेकर के जा सकता है और फिर वहाँ से आपको वापस भी ला सकता है, ठीक है। उसमें एक ऐसा विंडो खुलता था वो कंप्यूटर में, ठीक है। However, Cosmos depends entirely on the information that is fed into, into it by people like Eric who do the research and thinking that can make Cosmos work. देखो बच्चों अभी यहाँ पे आगे क्या बोला जा रहा है, जबकि वो जो कॉस्मोस था वो किसके ऊपर, वो पूरा के पूरा किसके ऊपर डिपेंड था, तो उसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन डाली गई थी, मतलब कोई भी कंप्यूटर है तो उसके अंदर आप जितनी इन्फॉर्मेशन दोगे, ठीक है, तो वो वहीं तक सीमित रहेगा ना। उसी प्रकार से ये जो कॉस्मोस था उसके अंदर जितनी भी, मतलब जितनी इन्फॉर्मेशन थी, लोगों ने जितनी इन्फॉर्मेशन डाली थी एरिक जैसे लोगों ने, ठीक है, तो वो उतना ही समझ सकता था जिन्होंने इतना सारा रिसर्च किया, थिंक किया, मतलब सोचा और तब जाके वो कंप्यूटर बनाया ना। उसके अंदर जितनी इन्फॉर्मेशन डाली गई थी, डाली जाती थी, मतलब उन्होंने इन्फॉर्मेशन जो भी डाल करके उसको बनाया था वो उसी के ऊपर डिपेंड था, ठीक है। तो वही यहाँ पे दिया गया है, मुझे उम्मीद है आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा मैंने इधर उधर कर दिया, एक बार फिर से आपको बता दी, सुनिएगा। हाउ एवर, हाउ एवर यानी क्या होता है, जबकि कॉस्मोस डिपेंड्स, मतलब कॉस्मोस डिपेंड था एंटायरली, पूरा के पूरा ऑन द इंफॉर्मेशन, मतलब वो इंफॉर्मेशन पे that is fed into, into by people like Eric, मतलब जो उसके अंदर डाली जाती थी, uh, जैसे कि डाली गई थी एरिक जैसे लोगों ने पूरा रिसर्च करके, देखो यहाँ पर रिसर्च एंड थिंकिंग लिखा है, मतलब सोच करके और रिसर्च करके उसके अंदर जितनी इन्फॉर्मेशन डाली थी वो उसी के ऊपर डिपेंड था, ठीक है। और कॉस्मोस उसी पे काम करता था, समझे, मतलब जितनी इन्फॉर्मेशन डालोगे वो उतना ही काम करेगा ऐसे।
चलिए अभी आगे चलते हैं, तीसरा पैराग्राफ भी यहाँ पे ख़त्म हो चुका है, आगे चलते हैं और देखते हैं क्या दिया गया है। तो science can be used for a good cause and a group of good scientist like Eric have vowed to use it for people's welfare. अभी इसको बच्चों समझिएगा, यहाँ पे एक वर्ड आया है वॉव। वॉव मतलब क्या होता है, जैसे कि वॉव यानी क्या होता है ना, जैसे हम लोग प्रतिज्ञा करते हैं ना, मैं प्रतिज्ञा करता हूँ कि मैं ये करूँगा, ठीक है, तो उसी प्रकार से ये वॉव है। तो अभी इसका मतलब क्या है कि scientist science can be used for a good cause and and a group of good scientist like Eric have vowed to use it for people's welfare. यानी कि ये जो साइंस है ना, साइंस को हम लोग यूज कर सकते हैं फॉर गुड, गुड कॉज, मतलब अच्छी चीज़ों के लिए हम इसका, हम विज्ञान का उपयोग कर सकते हैं। जैसे कि एरिक जो थे, एरिक जैसे साइंटिस्ट लोग वो क्या करते हैं, जो भी साइंस है उसका यूज़ वो लोगों की भलाई के लिए करते हैं, वो अपने स्वार्थ के लिए नहीं करते, बल्कि पीपल्स वेलफेयर यानी लोगों की भलाई के लिए करते हैं, ठीक है। वो अच्छे वाले जो साइंटिस्ट होते हैं उन्होंने समझ लो कि शपथ ली है कि हम क्या करेंगे, अपने आ, मतलब लोगों की भलाई के लिए जो भी हमारे पास ज्ञान है उसका यूज़ करेंगे। तो ये हो गया इसका मतलब, समझे ना, एरिक जैसे जो भी वैज्ञानिक हैं वो। फिर आगे क्या बोला जा रहा है कि अनफॉर्चुनेटली, अनफॉर्चुनेटली मतलब क्या है, दुर्भाग्य से, there is one odd angry scientist who wants to use science for his own selfish motives. अब देखिएगा बच्चों, यहाँ पे तो हमने अच्छे अच्छे साइंटिस्ट की बात की ना, सब अच्छे होते हैं, ठीक है, जो जिन्होंने शपथ ली है कि हम क्या करेंगे, साइंस का यूज़ हम अच्छे के लिए करेंगे, लोगों की भलाई के लिए करेंगे। लेकिन दुर्भाग्य से एक ऐसा साइंटिस्ट था ना जो क्या करना चाहता था, वो बहुत ही बेकार एंग्री साइंटिस्ट था, who wants to use science for his own selfish motive, मतलब वो जो साइंस का यूज़ ना अपने स्वार्थ के लिए करना चाहता था, अपने स्वार्थ के लिए, खुद के लिए वो करना चाहता था, ठीक है, वो एक ऐसा साइंटिस्ट था। He is planning to steal Cosmos and all of Eric's research so that he can establish his own rule on another planet. अब वो क्या करना चाहता था पता है आपको, वो प्लान कर रहा था, किस लिए प्लान कर रहा था, स्टील यानी क्या होता है, चुराना। तो वो जो कॉस्मोस कंप्यूटर एरिक ने बनाया था ना, और जो भी उन्होंने रिसर्च की थी वो कॉस्मोस कंप्यूटर और उनके सारे रिसर्च को वो चुराने की प्लानिंग कर रहा था, ठीक है। वो चुराने के बाद क्या करता, वो सोच रहा था कि दूसरे प्लानिट पे क्या करेगा, वो अपना राज चलाएगा, ठीक है, अपना वो राज चलाएगा। इसके लिए वो क्या करना चाहता था, सारी रिसर्च को, कॉस्मोस को वो चुराना चाहता था, ठीक है। कौन, वही वो जो बुरा वाला था ना, बुरा वाला साइंटिस्ट, बेकार वाला वो। फिर देखिए आगे क्या होता है। It so happens that only George can do something to overcome weak plans of the nasty scientist. देखो बच्चों, अभी यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, जैसे हमने अभी अभी ऊपर देखा कि वो जो साइंटिस्ट था वो क्या प्लानिंग कर रहा था कि कॉस्मोस को चुराएगा, जो भी एरिक द्वारा किए गए रिसर्च है उसको वो चुराएगा। तो अगर वो ऐसा करता है तो उसको चुनौती कौन दे सकता है, तो जॉर्ज ही हैं जो उसको चुनौती दे सकते हैं, मतलब उसको ये सब करने से रोक सकते हैं, ठीक है।
फिर आगे क्या बोला जा रहा है कि if you want to know what adventures he undertake and what strategies he has to use to stop the power hungry scientist, you have to read the novel George Secret Key to the Universe. यानी अगर आप जानना चाहते हो कि जॉर्ज ने कैसे उस, वो जो पागल सा ये जो साइंटिस्ट था, ठीक है, जो इतना लालची था, तो उसको रोकने के लिए वो क्या-क्या करते, कौन-कौन से, मतलब अगर आप इसके आगे का जानना चाहते हो ना तो आपको क्या करना चाहिए, ये नॉवेल पढ़ना चाहिए, ठीक है, कैसे जॉर्ज ने उसको, वो साइंटिस्ट को रोका, ठीक है, क्या-क्या उन्होंने स्ट्रेटेजीज बनाई, कौन-कौन सी योजनाएँ तैयार की, अगर आपको जानना है तो ये नॉवेल आपको ज़रूर से रीड करना चाहिए, ठीक है। आगे चलिएगा, अभी इस नॉवेल के बारे में बताया जा रहा है कि the author of this wonderful adventure is Lucy Hawking. मतलब, अ, कौन है इसका ऑथर, कौन है इसका, तो लूसी हॉकिंग है। The story of the novel is imaginary, मतलब ये जो स्टोरी है इस नॉवेल की, इट इज़ इमेजिनरी, ये इमेजिनरी है, लेकिन but it also includes plenty of charts, मतलब इसके अंदर प्लेंटी ऑफ चार्ट्स, बहुत सारे चार्ट्स इंक्लूड्स हैं, फोटोग्राफ्स हैं, बॉक्सेस हैं, जिसकी मदद से आप लोग ये सारी चीज़ें समझ सकते हो। देखो यहाँ पे लिखा है ना, give you hard facts about our solar system, solar system के बारे में आप जान सकते हो, galaxies, space and the whole universe. अगर आपको जानना है तो ज़रूर आपको इस बुक को रीड करना ही चाहिए, ठीक है। This information has been presented in a very simple, easy to understand manner by none other than Stephen Hawking, who is who is said to be one of the most, one of the greatest scientist of our times. अभी देखो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि ये जो इन्फॉर्मेशन, मतलब इन्फॉर्मेशन जो भी यहाँ पे दी गई है इस नॉवेल के अंदर, ठीक है, ये बहुत ही इजी है और मतलब बहुत सिंपल है, इजी है, आप समझ सकते हो बहुत ही आसानी से। और ये सारी इन्फॉर्मेशन किसने दी है, तो और किसी ने नहीं बल्कि स्टीफन हॉकिंग ने दी है, जो एक बहुत ही महान वैज्ञानिक थे, ठीक है। स्टीफन हॉकिंग, इनको कौन नहीं जानता, सब लोग जानते हैं, हम भी जानते हैं, आप भी जानते होंगे, इनका नाम सुना होगा, ठीक है। अच्छा, इनको महान क्यों बोला जा रहा है, क्योंकि पता है इनको बहुत सारी बीमारियां रहती है। अभी जब आप क्लास नाइन्थ में जाओगे ना, आपको एक लेसन पढ़ने के लिए मिलेगा, अ, स्टीफन हॉकिंग के बारे में, ठीक है, जहाँ पर आप पूरा डिटेल में इनके बारे में पढ़ोगे। अभी ऊपर ऊपर से जानते हुए चलो, इनको बहुत सारी बीमारियां हो गई रहती है, लेकिन इतने सारी बीमारियां होने के बावजूद भी ये हार नहीं मानते हैं, काम करते रहते हैं। और देखो आज इन्होंने इतना बड़ा नाम कमा लिया है कि हम उनके बारे में यहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं, समझे। His achievement are, are all the more astounding. देखो यहाँ पे एक वर्ड आया है बच्चों, एकदम ध्यान सुनिएगा, एस्टाउंडिंग। तो एस्टाउंडिंग यानी क्या होता है, मैं आप लोग को बताना चाहूँगी, अ, मतलब अद्भुत बोल सकते हैं, अद्भुत बोलते हैं ना, अद्भुत, एस्टाउंडिंग यानी क्या, अद्भुत, ठीक है। तो his achievements are all the more astounding as, as he is a victim of many physical ailments, यानी कि जो भी उनके अचीवमेंट्स हैं वो अपने आप में क्या है, बहुत ही अद्भुत है, क्योंकि इनके, इनको बहुत सारी बीमारियां थी, ठीक है, ये फिजिकली मतलब बीमार ही रहा करते थे, ओके, लेकिन फिर भी इन्होंने इतनी सारी, अ, जो अचीवमेंट्स है उनको मतलब अचीव किया, ठीक है, बहुत सारे चीज़ें इन्होंने अचीव की। सो देयरफॉर इनकी जो लाइफ है वो हमारे लिए क्या है, क्या है, एक इंस्पिरेशन, एक इंस्पिरेशन है ना, वो हमको इंस्पायर करती है कि जब ये इतनी बीमारियों के बावजूद इतना आगे बढ़ सकते हैं तो हमारे पास तो सब कुछ है, है ना, हम लोग तो इतने अच्छे खासे हैं तो हम लोग क्यों नहीं कर सकते, है ना। He has to use a wheelchair. देखो अभी सुनिएगा बड़े ध्यान से, क्या क्या था उनको ना, व्हील चेयर का यूज करना पड़ता था to move about and use a computerised voice system in order to speak. देखो बच्चों ये चल फिर भी नहीं सकते थे तो व्हील चेयर का यूज करते थे। व्हील चेयर पता है ना, जिसमें बैठे रहते हैं, चल नहीं सकते और ये बोल भी नहीं सकते थे, तो एक मशीन थी बोलने वाली, ठीक है, तो वो उसकी मदद से बोला करते थे, मतलब वो नहीं बोलते थे, वो मशीन की मदद से वो बोला करते थे। सोचिए इतनी इनकी हालत गंभीर थी। The story of Stephen Hawking is triumph over his physical disabilities is itself an inspiring adventure. देखो बच्चों यहाँ पे ट्रायम्फ, ट्रायम्फ यानी क्या होता है, ट्रायम्फ यानी हम बोल सकते हैं, आपको इसका मतलब यहाँ पे बताती हूँ, देखो लिखा हुआ है, आप देख करके ज़्यादा अच्छे से समझोगे। विक्ट्री, ट्रायम्फ यानी क्या होता है, विक्ट्री यानी कि जीत, ठीक है, विजय, समझे, विजय की खुशी। तो इनकी जो लाइफ है ना वो एक तरीके से क्या है, ये जो स्टीफन हॉकिंग है इनकी जो लाइफ है वो एक तरीके से हमको एक मतलब प्रेरणा देती है कि अभी अभी मैंने आपको बोला ना कि जब ये इतनी सारी बीमारियों के बावजूद इतना आगे बढ़ सकते तो फिर हम क्यों नहीं। वही कि शारीरिक विकलांगता पर, अ, विजय की स्टीफन हॉकिंग की जो कहानी है वो स्वयं में ही क्या है, प्रेरणादायक है, इससे हमको प्रेरणा मिलती है, ठीक है। आगे देखो, the book includes very attractive and expressive sketches drawn by Gary Parsons. देखो बच्चों ये बुक के अंदर बहुत सारे, अ, अट्रैक्टिव यानी, अ, अट्रैक्ट करने वाले और एक्सप्रेसिव स्केचेस ड्रॉ किए गए हैं, जिसको किसने ड्रॉ किया है तो गैरी पार्सन्स ने ड्रॉ किया है, ठीक है। तो आप लोग कभी समय मिले तो अवश्य ही पढ़िएगा। It is true that successive use of science and technology can give rise to certain problems, but turning away from technology is not the solution. देखो बच्चों यहाँ पे बोला जा रहा है कि ये बात तो सच है, क्या सच है कि the that excessive use of science and technology, मतलब एक्सेसिव यानी कि बहुत ज़्यादा, ठीक है, बहुत ज़्यादा यूज कर लेना साइंस और टेक्नोलॉजी का can give rise to certain problems, यानी उसकी वजह से कई सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं, but, but turning away from technology is not the solution. मतलब अगर आप साइंस और टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो तो वो प्रॉब्लम तो क्रिएट करेगा, लेकिन उसका ये सॉल्यूशन नहीं है कि आप साइंस से ही दूर हो जाओ, है ना, दूरियाँ बना लो, हम तो इसका यूज़ करेंगे ही नहीं क्योंकि इसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही है, तो ये इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए देखो स्टीफन हॉकिंग ने क्या बोला है, that is why the Hawking have given important message. वो अपनी बुक में एक इंपॉर्टेंट मैसेज उन्होंने दिया है कि मोर रिसर्च मोर स्टडी, सुनिएगा बड़े ध्यान से, हाँ बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताई जा रही है, पूरे लेसन का सार यहीं पे बता दिया गया। More research more studies, a commitment to use them not for selfish gain but for the welfare of entire living world. यानी कि मतलब ज़्यादा से ज़्यादा आप रिसर्च करो, ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी करो, लेकिन एक बात मतलब एक बात तो आप ऐसे दृढ़ निश्चय कर लो कि हमें क्या करना है, जो भी इंफॉर्मेशन हमारे पास है, जो भी हम रिसर्च करेंगे, उसका हम यूज़ किस लिए करेंगे? फॉर पीपल वेलफेयर यानी लोगों की भलाई के लिए करेंगे, ठीक है? वो अपना मतलब स्वार्थ, स्वार्थीपना हम नहीं दिखाएँगे, हम स्वार्थी नहीं बनेंगे, बल्कि हम जो भी रिसर्च करेंगे, जो कुछ भी करेंगे, वो किसके लिए यूज़ करेंगे? तो पूरा पूरा जो विश्व है उसके लिए हम यूज़ करेंगे, ठीक है? बात समझ में आई आपको? तो बस ये था आपका लेसन, मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ में आया ही रहेगा बच्चों। तो ये छोटा सा और प्यारा सा लेसन था, ठीक है? तो अगर आपको कभी मौका मिले तो आप ज़रूर ये नॉवेल पढ़िएगा। और यहाँ पे कुछ मीनिंग्स दी गई हैं तो आप लोग देख सकते हो, है ना? मीनिंग तो मैंने आपको बताया ही, ठीक है? ये देखो, आर कन्विंस्ड मतलब आर श्योर होता है, एकदम श्योर, ठीक है? कमिटेड यानी प्लीज़ टू डू समथिंग, यानी हमें करना है, उसके लिए हम एकदम प्रतिज्ञाबद्ध हैं। कॉज यानी वर्क होता है। फिर ये देखो, suffer a lot of jeering and ridicule, इसका मतलब क्या? Face a lots of lot of teasing, वही मजाक वाला जो मैंने आपको बताया था, मजाक उड़ाना, ठीक है। इशू यानी क्या? इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम। ग्लोबल यानी क्या? About the whole whole world. Brilliant यानी वेरी इंटेलिजेंट। लिटरली यानी एक्चुअली इन रियलिटी। वोव्ड यानी क्या? प्रॉमिस्ड, ठीक है। वोव्ड यानी क्या? प्रॉमिस, समझे? फिर उसके बाद यहाँ पे आगे चलते हैं, आगे देख लीजिए, इस्टेब्लिश his own rule यानी be the king of be the king और द मास्टर, यानी कि राजा बन जाना। वो उसने वही सोचा था ना, क्या करेगा, दूसरे प्लानिट पे अपना रूल स्थापित करेगा, एस्टेब्लिश करेगा, तो वही मतलब राजा बनेगा वहाँ का, क्योंकि राजा लोग वही तो होते हैं ना जो लोगों पे शासन करे, जो पूरे पूरा समझ लीजिए एक शहर है तो उसका राजा, मतलब वो शहर किसके अंडर में है, ये राजा के अंडर में। वैसे एस्टाउंडिंग यानी क्या, वंडरफुल, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। विक्टिम यानी क्या, a person who has to suffer from something, who is harm और हर्ट, ठीक है। और फिर यहाँ पे विक्टिम यानी क्या होता है, फिर से आपको बता देती हूँ, एक पर्सन मतलब जिससे जिसको ना किसी चीज़ से गुजरना पड़ रहा हो, ठीक है। फिर ट्रायम्फ यानी क्या, विक्ट्री। गेन्स यानी क्या होता है, बेनिफिट, प्रॉफिट। और वेलफेयर यानी क्या होता है, हेल्थ, हैप्पीनेस, सेफ्टी एक्सेट्रा। और एक्सेसिव यानी क्या होता है, मोर देन नेसेसरी, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा, ठीक है। देखो यहाँ पे बोला गया था ना कि excessive use of science and technology, यानी ज़रूरत से ज़्यादा साइंस और टेक्नोलॉजी का जब आप यूज़ करते हो तब तो वो खतरनाक है ही, ठीक है। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें उसका एक लिमिट में यूज़ करना चाहिए लोगों की भलाई के लिए, समझे। तो ये लेसन यहाँ पे आपका कंप्लीट हो चुका है बच्चों, तो ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। इसके आगे के पीछे के सब कुछ लेसन्स मैंने कंप्लीट करवा दिए हैं, मतलब इसके आगे जो भी लेसन्स है वो, इसके पीछे जो भी लेसन्स है वो, और क्वेश्चन आंसर भी मैंने दे दिए हैं। तो आप लोग प्लेलिस्ट में जा करके वो सारे वीडियोस को ज़रूर देखिएगा, ठीक है। सब कुछ मैंने आपको कंप्लीट करके दे दिया है। बाकी जो आपके दूसरे सब्जेक्ट्स हैं, इंग्लिश के अलावा हिंदी, मराठी, जो कुछ भी है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सब कुछ मैंने सॉल्व करवा दिया है, कंप्लीट करवा दिया है। तो बस आपको एक काम करना है, प्लेलिस्ट में जा करके वीडियोज़ देखने हैं और अच्छे अच्छे नंबर लाने हैं, ठीक है ना। तो चलिए अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।